देवी अहिल्या इनुवर्सिटी के टीचिंग विभागों के यूजी कोर्स में आन्मिशन के लिए हुई CUET के परिक्षा के जो रिजल्ट हैं वो 10 से 11 जुलाई तक घोशित होने थी जो कि अब अटक चुके हैं पीजी कोर्स के रिजल्ट के लिए तो अभी लंबा इंतिजार करना होगा एन्टे के सदेरी के कारण CUET के जरिये DAVV के टीचिंग विभागों की जॉइन फिलिंग करने वाले 2,70,000 विद्यारती अथर में ही क्योंकि अब नई परिस्थिती में यूजी की काउंसलिंग 15 अगस्त के बाद ही हो पाएगी पीजी काउंसलिंग 15 सितंबर तक होगी रिजल्ट और फिर काउंसलिंग के अंतिजार लगभक 60 प्रतीशत चातर कर रही जिनका परचा ठीक या अच्छा रहा दिये वीवी में यूजी में 1500 और पीजी में 1250 के आसपा सीटे यानि आडमिशन 2750 चातरों को ही मिल पाएगा बाकी के चातरों को कहीं और आडमिशन लेना होगा इस पूरे मामले में सबसे ज्यादा जमदार कोई है तो वो है NTA यानि के नाशनल टेस्टिंग एजनसी और फिर DA वीवी प्रशासर क्योंकि पिछले साल पहली बार CUET हुई थी यानि CUET की परिक्षा हुई थी तब भी यही स्थिती बनी रही UGC के निर्देश पर NTA ने अडवांस प्लानिंग की मार्च में आवेदन शुरू कर दिये माई में UG और जून में PG के लिए एक्जाम ले ली गए लेकिन तय तारीक से 15 दिन लंबी एक्षाम चली अब रिजल्ट का इंधिजार बाकी है UGC के लिए एक लाख तिरासी हजार विद्यार्थियों ने रेजिस्ट्रेशन कराया था करीब असी प्रतीशत ने परिक्षा दी थी सबसे पहले कहा था कि 15 जून तक रिजल्ट आएंगी और एक से दस जुलाई के बीच में काउंसलिंग शुरू हो जाएगी फिर कहा गया कि 10 से 11 जुलाई तक रिजल्ट आएंगी और फिर एक ऑगस्त से काउंसलिंग शुरू हो जाएगी पीजी के लिए करीब 87,000 विद्यार्थियों ने रजिस्ट्रेशन कराया था, इनमें से 90 प्रतीशत ने परिक्षा दे, इसका अब तक रिजल्ट ही नहीं आया, युनिवर्सिटी से बताया जा रहा है कि पीजी का रिजल्ट 31 जुलाई तक आएगा, इसके 5 दिन के बाद NTA र 60 कॉलेज़ों में MBA की कांसलिंग खत्म भी हो जाएगी